Hello friends, the political master में आप सभी का स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम class 10th के चैप्टर नंबर 2 यानी इतिहास के चैप्टर नंबर 2 भारत में राष्ट्रवाद का पार्ट 2 कर रहे हैं। पार्ट 1 जिन विद्यार्थियों द्वारा नहीं देखा गया वो इस वीडियो के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वहाँ से आप जाकर देख सकते हैं। चलो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। और आज का सबसे पहला टॉपिक है प्रथम विश्व युद्ध के प्रभाव, यानी भारत में प्रथम विश्व युद्ध के प्रभाव क्या रहे, यानी प्रभाव क्या रहे विश्व युद्ध के। तो जैसे हमें पता है दोस्तों, प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ था, तो यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है। तो प्रथम विश्व युद्ध हुआ था दोस्तों 1914 से लेकर 1918, यानी 1914 में युद्ध की शुरुआत हुई थी और 1918 में इस युद्ध की समाप्ति हो गई थी। अब दोस्तों जब युद्ध होता है तो युद्ध ऐसे ही थोड़े लड़ा जाता है, है ना, बातचीत से। युद्ध लड़ने के लिए हथियारों की आवश्यकता होती है और इसी हथियारों की आवश्यकता को पूरा करने के लिए ब्रिटिश सरकार ने क्या किया, यानी ब्रिटिश सरकार ने बहुत सारे हथियार लिए। और हथियार तो ऐसे मिल नहीं जाता, हथियार तो पैसे से खरीदे जाते हैं। और उसी हथियारों को खरीदने के लिए ब्रिटिश सरकार ने क्या किया, ब्रिटिश सरकार ने अन्य देशों से क्या कर लिया दोस्तों, कर्ज लिया, राइट, ताकि हथियारों की पूर्ति की जा सके और युद्ध में जीत हासिल हो सके। तो ब्रिटिश सरकार द्वारा अन्य देशों से कर्जा लिया गया। इससे दोस्तों खर्चों में तो बढ़ोतरी हुई और अब इस कर्ज को पूरा करने के लिए ब्रिटिश सरकार ने क्या लिया, इस कर्ज को पूरा करने के लिए ब्रिटिश सरकार ने भारत में टैक्स को बढ़ा दिया, यानी कर को बढ़ा दिया, राइट। ब्रिटिश सरकार ने क्या किया, कर यानी टैक्स को बहुत ज़्यादा मात्रा से बढ़ा दिया। और इसके अलावा अतिरिक्त पैसे या अतिरिक्त राजस्व को इकट्ठा करने के लिए कस्टम ड्यूटी भी लगा दिया गया। क्या लगा दिया दोस्तों, custom duty, right. Custom duty तो आपको पता ही है, है ना, कस्टम ड्यूटी भी लगा दिया गया। और इस दौरान क्या क्या हुआ, और युद्ध के दौरान या युद्ध के हम वर्षों में कह सकते हैं दोस्तों, जो चीज़ों की जो कीमतें थी, है ना, चीज़ों की चीज़ों की दोस्तों कीमतें बहुत ज़्यादा बढ़ गई, या हम कह सकते हैं कि आसमान छूने लगी। जैसे आज वर्तमान में आप देख रहे हो भारत में बहुत ज़्यादा महंगाई बढ़ गई है, है ना, तो चीज़ों की कीमतें बढ़ गई और इससे जो है ना कीमतें बढ़ गई, इससे लगातार जो है, क्योंकि आम आदमी इससे बहुत ज़्यादा अपने आप को दबा महसूस करने लगा, क्योंकि दाम बढ़ने से आम आदमी को सबसे ज़्यादा परेशानी होती है, और जैसे आप वर्तमान में देख ही सकते हैं। और इसके अलावा क्या किया गया कि ग्रामीण जो जनता थी, यानी ग्रामीण जो लोग थे, ग्रामीण लोगों को जो है ना, ग्रामीण युवकों को, ग्रामीण लोगों को ज़बरदस्ती, है ना, जबरन, हम कह सकते हैं कि जबरन ब्रिटिश सरकार ने सेना में भर्ती करना शुरू कर दिया। सेना में भर्ती करना ब्रिटिश सरकार ने क्या कर दिया दोस्तों, शुरू कर दिया। और इससे भारतीयों में रोष बढ़ गया, क्योंकि अब अगर हम प्राचीन परंपरा की बात करें, प्राचीन काल की परंपरा की बात करें, तो भारतीयों को सात समुद्र जाने नहीं दिया जाता था। ऐसी मान्यता थी अगर सात समुद्र पार कोई भारतीय जाएगा तो जो है उसके उसके धर्म भ्रष्ट हो जाएंगे और वो अशुद्ध और अपवित्र हो जाएगा। तो इससे भारत में लगातार ब्रिटिश सरकार के खिलाफ विरोध बढ़ने लगा और ये भी एक कारण था भारत में राष्ट्रवाद के उदय का, ठीक है, ये प्रभाव था और उदय के कारण में से भी एक था।
इसके साथ साथ युद्ध के शासन का दौरान में दोस्तों ना उपज यानी हम कह सकते हैं खेती बाड़ी जो उपज थी, उपज खराब होने का, उपज क्या होगी, खराब हो गई। अब उपज खराब क्यों हो गई? क्योंकि मानसून सही नहीं रहा, बरसात में कोई भारतीय कृषि पता है आपको बरसात पर ही निर्भर है। और जब खाद्यान्न की उत्पादन क्षमता बहुत कम हो गई और उसी दौरान दोस्तों ना भारत में महामारी इन्फ्लुएंजा महामारी भी फैली हुई थी। अब खाद्यान्न की कमी ने महामारी को और अधिक बढ़ा दिया, इससे महामारी ने और विकराल रूप धारण कर दिया। और 1921 की जनगणना के अनुसार यह अंदाज़ा लगाया जाता है कि उस समय महामारी और अकाल से भारत में कम से कम 120 से लेकर दोस्तों 130 लाख लोग जो है मौत के काल के ग्रास में समा गए। और ये रहा प्रभाव प्रथम विश्व युद्ध के कारण का, यानी प्रथम विश्व युद्ध का प्रभाव रहा भारत में। ठीक है, अब ये क्लियर हो गया टॉपिक। चलिए नेक्स्ट टॉपिक हम समझते हैं। नेक्स्ट टॉपिक जो हमने पहली वीडियो में यानी पहले पार्ट में नहीं किया था वो है दोस्तों साइमन कमीशन। क्या है दोस्तों? साइमन कमीशन। साइमन कमीशन। तो सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों साइमन कमीशन क्या है। तो साइमन कमीशन की दोस्तों नियुक्ति 1927 ईस्वी में की गई। कब की गई? 1927 में, याद रखना क्वेश्चन आता है, 1927 में की गई। और सरकार ने ना इस कमीशन के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना? इस कमीशन के अध्यक्ष के रूप में चुना था, उनका नाम क्या था? सर जॉन साइमन। ठीक है, सर जॉन साइमन को इस कमीशन का अध्यक्ष बनाया गया और सर जॉन साइमन के नाम पर ही इसी का नाम क्या पड़ा? साइमन कमीशन रख दिया गया। अब यह कमीशन क्यों बनाया गया था? यह कमीशन बनाया गया था दोस्तों 1919 में भारतीय शासन अधिनियम द्वारा जो कानून यानी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा जो कानून जो अधिनियम पारित किया गया था, उस अधिनियम में जो जो सुधार किए गए थे, उस सुधार के क्या प्रभाव पड़े भारत में, है ना, संवैधानिक प्रावधान क्या क्या किए गए, उस उसकी जांच करने के लिए। लेकिन इसकी जांच करने के लिए इस कमीशन में कोई भी भारतीय शामिल नहीं, कोई भी भारतीय शामिल नहीं था। इससे भारतीयों में रोष उत्पन्न हो गया, कोई भी भारतीय शामिल नहीं था। अब भारतीयों का कहना था कि अगर सुधारों की जांच करनी है तो इस कमीशन में भारतीयों को भी होना चाहिए। इसके अलावा उस समय भारत के जो मंत्री थे उन्होंने भारतीयों को कह दिया कि भारतीय जो है ना संविधान के बारे में अयोग्य हैं, उन्हें संवैधानिक चीज़ें बिल्कुल भी बतानी और ये जो भारतीय हैं वो संविधान की क्या जांच करेंगे। इससे भारतीयों में और ज़्यादा रोष बढ़ गया। अब जब रोष बढ़ गया भारतीयों में तो 1928 में साइमन कमीशन जो है भारत में आता है। ध्यान रखना दोस्तों, 1927 में इसकी नियुक्ति की गई और 1928 में साइमन कमीशन भारत में आता है। जैसे साइमन कमीशन भारत में मुंबई में पहुंचता है, इस साइमन कमीशन का पूरे भारत में जोर शोर से विरोध किया गया और साइमन गो बैक के नारे लगाए गए। ठीक है, साइमन गो बैक के नारे लगाए गए।
और यानी साइमन कमीशन वापस जाओ के नारे लगाए गए और जनता के इस शांत प्रदर्शन को सरकार ने ना बड़ी कठोरता से दबाया, यानी लाठीचार्ज के आदेश दे दिए। और इसी लाहौर में इस कमीशन, ध्यान देना, लाहौर में, लाहौर में क्या हुआ, लाहौर में साइमन कमीशन का विरोध करते समय लाला लाजपत राय जो थे, ध्यान रखना, लाला लाजपत राय की लाठियां, ला, उनके ऊपर लाठियां बरसाई गई और उनकी जो है इस प्रदर्शन के दौरान ब्रिटिश सरकार की बर्बरता की वजह से भी मौत हो जाती है, यानी वो और वो शहीद हो जाते हैं। और देश की सभी राजनीतिक दलों ने सरकार की इस नीति की कड़ी आलोचना की। ठीक है, तो ये रहा साइमन कमीशन। और यहाँ से प्रश्न बनता है कि साइमन कमीशन का विरोध क्यों किया गया, तो साइमन कमीशन का विरोध इसलिए किया गया दोस्तों क्योंकि साइमन कमीशन में कोई भी सदस्य भारतीय नहीं था। एक और टॉपिक जो हमने पहली फर्स्ट पार्ट में नहीं किया था वो था उन्नीस सौ उनतीस। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, नाइनटीन ट्वेंटी नाइन का कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन, है ना, नाइनटीन ट्वेंटी नाइन का कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन। ठीक है दोस्तों, दोस्तों वीडियो को पूरा देखना, स्किप मत करना दोस्तों, क्योंकि बहुत से बच्चे देखते होंगे ये तो नया चैनल है, इसमें क्या देखें, पुराने चैनल में देखेंगे। तो दोस्तों अगर आप लोग सपोर्ट नहीं करेंगे तो चैनल पुराना कैसा और बढ़ेगा कैसे, क्योंकि हर कोई चैनल तो पहले से लाखों करोड़ों सब्सक्राइब सब्सक्राइबर लेके तो आता नहीं है। आप लोग और आप जनता, आप विद्यार्थियों के सहयोग से चैनल आगे बढ़ता है, तो हमारे चैनल को भी सहयोग करें। ठीक है दोस्तों, तो हम बात करते हैं उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर अधिवेशन की। तो लाहौर अधिवेशन क्या है दोस्तों, तो अब ये जो अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस के दोस्तों अधिवेशन, इसे है ना एक ऐतिहासिक अधिवेशन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ऐतिहासिक अधिवेशन अपने आप में है। अब ऐतिहासिक अधिवेशन क्या है और क्यों क्यों है? क्योंकि उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में पंडित जवाहरलाल नेहरू को इस अधिवेशन यानी कांग्रेस का अध्यक्ष बनाया गया। और ये घटना का एक रोचक पहलू भी था। पहलू क्या था कि अट्ठाईस उन्नीस सौ अट्ठाईस में, राइट, नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में, नाइनटी सॉरी नाइनटीन ट्वेंटी एट में मोतीलाल नेहरू कांग्रेस के अध्यक्ष थे और जब राष्ट्रीय आंदोलन का नेतृत्व तो उनके पुत्र के हाथ में आ गया और इस तरह आधुनिक इतिहास में एक विशेष परिवार की विजय होगी कहा जाता है। और उन्नीस सौ उनतीस में जब कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में एक प्रस्ताव पारित किया गया और इसी उन्नीस सौ उनतीस के, जाना दोस्तों, उन्नीस सौ उनतीस के कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में एक प्रस्ताव पारित किया गया और उस प्रस्ताव में पूर्ण स्वराज क्या घोषित किया गया? पूर्ण स्वराज, पूर्ण स्वराज की प्राप्ति को अपना लक्ष्य घोषित किया गया और इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को स्वाधीनता का नया नया स्वीकृत तिरंगा भी झंडा भी फहराया गया। ध्यान रखना दोस्तों, इसी के बाद, इसी प्रस्ताव के बाद थर्टी फर्स्ट दिसंबर, थर्टी फर्स्ट दिसंबर नाइनटीन है ना, 1929 को 1929 को स्वाधीनता का नया तिरंगा झंडा भी फहराया गया, स्वीकार भी किया गया था उस समय और तिरंगा झंडा फहराया गया। और इसी अधिवेशन के बाद जो प्रस्ताव पारित किया गया पूर्ण स्वराज का, और इसी प्रस्ताव के आधार पर 26 जनवरी 26 जनवरी 1930 को, जी हाँ 26 जनवरी 1930 को पहला स्वाधीनता दिवस भी घोषित किया गया। और इसके बाद ये दिवस हर साल मनाया जाने लगा। और जैसे ही भारत में आज़ाद, भारत को आज़ादी मिली उन्नीस सौ उनचास, जैसे 1947 में हम आज़ाद होते हैं और नाइनटीन फोर्टी, उन्नीस सौ पचास में जैसे ही भारतीय संविधान लागू किया जाता है, इसलिए है ना उन्नीस सौ उनचास में भारतीय संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान के बन जाने के बावजूद भी, ध्यान रखना दोस्तों, है ना छब्बीस नवंबर, 26 नवंबर 1949 को भारतीय संविधान बनकर तैयार हो जाता है, लेकिन इसे लागू कब किया गया था? लागू किया गया था 26 जनवरी 1950 को। तो इस इसीलिए लागू किया गया था क्योंकि 26 जनवरी 1930 को पहली बार स्वाधीनता दिवस को मनाया गया और उसी स्वाधीनता दिवस की ऐतिहासिकता को बरकरार रखते हुए 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान को बन जाने के बावजूद भी हमारा संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया। ये टॉपिक समझ में आ गया? तो चलिए अब हम अगले विषय पर चलते हैं, अगले टॉपिक पर चलते हैं जो इम्पोर्टेंट है। अब हम बात करते हैं दोस्तों सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन कब शुरू किया गया? ठीक है, तो ध्यान रखना दोस्तों, सविनय अवज्ञा आंदोलन की जो शुरुआत होती है वो शुरुआत कब होती है? वो शुरुआत होती है 12 मार्च 1930, या आप कह सकते हैं कि 1930 से आंदोलन की शुरुआत होती है। और अब इस आंदोलन में क्या क्या प्रयोग किए गए, है ना। अब आंदोलन में क्या किया गया कि भारतीयों को दोस्तों क्या किया गया, भारतीयों से कहा गया कि वो ब्रिटिश सरकार के जो विदेशी वस्त्र हैं उसकी होली जलाएं, है ना, उसको अस्वीकार करें और देसी को स्वीकार करें। विद्यार्थियों से इसमें कहा गया कि सरकारी स्कूल को त्याग दें, अंग्रेजी स्कूल को पढ़ना छोड़ दें, हिंदी को स्वीकार करें। और इस प्रकार सरकार सरकारी शराब दुकानों को उस पर उसकी पिकेटिंग की गई और कई प्रकार से इस आंदोलन में प्रतिक्रियाएं दी गई। जो किसान थे, किसानों को राजस्व और चौकीदारी करों का भुगतान नहीं करने के लिए कहा गया। तो ये रहा साइमन जो जिसे कहते हैं सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत। और सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है रोका कब गया था, रुका कब दोस्तों, ये भी क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण पूछा जाता है। तो इस 1931 में ना एक समझौता होता है, 1931 में एक समझौता होता है। समझौता क्या होता है, किसके बीच? गांधी, महात्मा गांधी और लॉर्ड इरविन के बीच। किसके बीच? महात्मा गांधी और लॉर्ड इरविन के बीच एक समझौता होता है, उसे गांधी इरविन समझौता के नाम से जानते हैं। और समझौता कब होता है दोस्तों? 6 अप्रैल, ध्यान रखना, 6 अप्रैल 1931 को ये समझौता होता है। और इसी समझौते के बाद महात्मा गांधी लंदन दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए पहुंच जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, 6 अप्रैल 1931 में लंदन में दूसरे गोलमेज सम्मेलन महात्मा गांधी का पहुंचते हैं गांधी इरविन समझौते के बाद। तो गांधी इरविन समझौते में क्या क्या मांगे मांगी थी महात्मा गांधी द्वारा? तो महात्मा गांधी ने गांधी इरविन समझौते में कहा था कि सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान जिन भी जिन भी प्रदर्शनकारियों को गिरफ्तार किया था उन्हें छोड़ दिया जाए, है ना। और महात्मा गांधी ने इसमें चौदह सूत्रीय मांगे रखी, इसमें से कुछ मांगे ब्रिटिश सरकार ने मान ली और इसी के बाद महात्मा गांधी कहाँ चले जाते हैं? लंदन के दूसरे गोलमेज सम्मेलन भाग लेने के लिए। हालांकि लंदन में महात्मा गांधी दूसरे गोलमेज सम्मेलन में जो मांगे रखते हैं इसे ब्रिटिश सरकार पूरा कर नहीं करते और महात्मा गांधी वापस आ जाते हैं। तो महात्मा गांधी से पूछा जाता है कि आपने क्या प्राप्त किया? तो महात्मा गांधी ने कहा कि मैंने इस इस सम्मेलन में मुझे कुछ भी प्राप्त नहीं हुआ, लेकिन मैंने अपने तिरंगे झंडे को अपने तिरंगे झंडे को झुकने नहीं दिया, यानी मैंने अपने सम्मान को नहीं बेचा और अपने तिरंगे झंडे को झुकने नहीं दिया। लंदन से वापस दूसरे गोलमेज सम्मेलन से वापस होने के बाद महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन फिर से शुरू कर दिया, लेकिन धीरे धीरे जो आंदोलन था वो कमज़ोर पड़ने लगा। और इस तरह जो सविनय अवज्ञा आंदोलन था दोस्तों, सविनय अवज्ञा आंदोलन क्या हुआ, 1934 में समाप्त कर दिया, यानी महात्मा गांधी ने 1934 में सविनय अवज्ञा आंदोलन को वापस ले लिया। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया गया, तो असहयोग आंदोलन दोस्तों 1922 में चौरा चौरी घटना के बाद जो उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में एक चौरा चौरी स्थान है, वहाँ पर गुस्साई भीड़ ने क्रुद्ध होकर जो चौकी को जला दिया, उसमें कुछ ब्रिटिश पुलिसकर्मी मारे गए और महात्मा गांधी को लगा कि आंदोलन जो है अब क्या होने वाला है, आंदोलन हिंसक होने वाला है, क्योंकि महात्मा गांधी अहिंसात्मक आंदोलन स्वीकार कर रहे थे और इसलिए महात्मा गांधी ने आंदोलन को वापस ले लिया। तो चौरा चौरी हत्याकांड के बाद 1922 में सहयोग आंदोलन को वापस ले लिया गया। हालांकि महात्मा गांधी के इस कार्य को बहुत से लोग नापसंद करते हैं, जैसे मोतीलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस महात्मा गांधी के इस इस जो उनके जो कदम थे इसका विरोध करते। उन्होंने कहा कि आंदोलन अभी अपने पीक पे था और इससे हम बहुत कुछ हासिल कर सकते थे, लेकिन महात्मा गांधी कहते थे मैं अपने आंदोलन में बिल्कुल भी हिंसा को स्वीकार नहीं करूंगा। उन्होंने कहा कि भारतीयों को भी बहुत कुछ सीख लेने की आवश्यकता है। ठीक है, अब एक प्रश्न ये पूछा जाता है दोस्तों, एक टॉपिक हमने नहीं किया था, वो क्या था कि स्वराज पार्टी की स्थापना किसने की। तो दोस्तों स्वराज पार्टी की स्थापना किसने की थी? स्वराज पार्टी की स्थापना सी आर दास, यहाँ सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने, यानी पंडित जवाहरलाल नेहरू के पिता ने मोतीलाल नेहरू ने मिलकर स्वराज पार्टी की स्थापना यानी स्वराज पार्टी की नींव रखी थी। इसके अलावा महात्मा गांधी की पुस्तक के बारे में पूछा जाता है तो दोस्तों महात्मा गांधी की पुस्तक का नाम इसमें एक नंबर पूछा हुआ है हिंद स्वराज, राइट। हिंद स्वराज महात्मा गांधी की पुस्तक है, ठीक है, हिंद स्वराज पुस्तक महात्मा गांधी की है। और इसमें एक क्वेश्चन और पूछ लिया जाता है कि सुबह डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा किस वर्ग की स्थापना की गई थी? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा दोस्तों दमित वर्ग एसोसिएशन, यहाँ किसकी वर्ग एसोसिएशन? दमित वर्ग एसोसिएशन की स्थापना की गई थी। किसके द्वारा? दमित वर्ग एसोसिएशन की, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा।
एक क्वेश्चन और पूछा जाता है जो इसमें महत्वपूर्ण रूप से दोस्तों, वो क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी और सुभाष डॉक्टर भीम, माफ़ कीजिएगा, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बीच एक समझौता हुआ था, उस समझौते का नाम क्या था? तो महात्मा गांधी और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बीच दोस्तों उन्नीस सौ नाइनटीन थर्टी टू में, उन्नीस सौ बत्तीस में एक समझौता हुआ था। उस समझौतों उस समझौते का क्या कहा, उस समझौते का क्या नाम है? तो महात्मा गांधी और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बीच उन्नीस सौ बत्तीस में जो समझौता हुआ था, उस समझौते का नाम क्या है दोस्तों? ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। तो उस समझौते का नाम दिया जाता है पूना पैक्ट। क्या दिया जाता है? माफ़ कीजिएगा, पूना पैक्ट। एक मिनट, ओ सॉरी, माफ़ कीजिएगा, यहाँ से क्या है, हाँ सॉरी, तो उस समझौते का नाम क्या है? पूना पैक्ट। पूना पैक्ट नाइनटीन थर्टी, उन्नीस सौ बत्तीस में। पूना कहाँ पड़ता है दोस्तों? महात्मा गांधी जिस समय पूना की यरवदा जेल में, यरवदा जेल में कैद थे और उसी कैद में उन्होंने आमरण अनशन कर दिया था और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर बहुत समझाने बुझाने के बाद ये समझौता किया गया, जिसे हम पूना पैक्ट के नाम से जानते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये कुछ टॉपिक महत्वपूर्ण थे। अब अगली वीडियो में जो कुछ बचे हुए टॉपिक हम लेकर आएंगे दोस्तों। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दे, शेयर कर दे और हमारे चैनल THE POLITICAL MASTER जो study with bilal sir था उसे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाना ना भूलें। जय हिंद।